रोज रोज के काम को आसान करने के लिए, साथ ही साथ आपके समय और पैसे बचाने के लिए। एक बार फिर से मैं आपके लिए बहुत ही यूजफुल tips and tricks लेकर आई हूँ, जो आपको बहुत पसंद आएँगे। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ छाया और आपके अपने चैनल chhaya rasoi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बता दीजिएगा कि आप इस चैनल का वीडियो किस शहर या फिर किस गांव से देख रहे हैं। अक्सर हम देखते हैं कि लाइटर को यूज करते करते ये काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है। वैसे लाइटर साफ करने का कई सारा टिप आपके साथ शेयर की हूँ, आज फिर से एक नई टिप शेयर कर रही हूँ। ये तो बहुत ज़्यादा गंदा नहीं है, लेकिन किसी किसी का लाइटर हम देखते हैं काफ़ी गंदा हो जाता है। तो गंदे से गंदे लाइटर को आप इस टिप से बहुत आसानी से साफ कर सकती हैं। ना ही इसको भिगाने की ज़रूरत है, ना ही धुलने की। तो इसके लिए पहले हम फ्लेम ऑन कर लेंगे और फिर लाइटर को हल्का सा गर्म करेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, फ्लेम लो करके बस इस तरह से सब तरफ घुमाते हुए इसको हम हल्का हल्का गर्म कर लेंगे। सब तरफ घुमाते रहेंगे। तो फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो बस जब लाइटर इस तरह से हल्का गर्म हो जाए तब लेंगे तार वाला स्क्रबर। और स्क्रबर भी ध्यान रखिएगा कि गीला नहीं लेना है, सूखा स्क्रबर लीजिएगा। और हल्के हाथ से इसको हम इस तरह से रब करते हुए जितनी भी गंदगी लगी है सबको साफ कर लेंगे। तो ये देखिए, बस कुछ सेकंड में ही हमारा लाइटर एकदम बढ़िया से साफ हो चुका है। जितनी भी गंदगी थी सब निकल चुकी है। ये देखिए, इस तरह से आप अपने गंदे से गंदे लाइटर को बिना धुले बिना साबुन सर्फ के बहुत आसानी से साफ कर सकती हैं। नेक्स्ट टिप के लिए हम एक बर्तन में पानी लेंगे, लगभग दो छोटा कप के करीब मैं यहाँ पर पानी ली हूँ। तो पानी को गर्म होने के लिए चढ़ाएंगे, साथ में हम इसमें डालेंगे संतरे का छिलका। अभी संतरे का सीजन है, मार्केट में संतरा खूब आ रहा है, तो इस तरह से संतरे के छोटे-छोटे टुकड़े हम इसमें डाल देंगे। और संतरे के छिलके को इस तरह से छोटा-छोटा करके डालेंगे, जिससे संतरे के छिलके का जो भी फ्लेवर है, जो भी इसकी प्रॉपर्टीज हैं, सब पानी में अच्छे से आ जाएं। तो पानी में जैसे ही उबाल आने लगेगा फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर करीब पाँच मिनट तक इसको अच्छी तरह से उबलने देंगे। तो लगभग पाँच मिनट हो गया है इसको उबलते हुए, फ्लेम अभी ऑफ कर दे रही हूँ और इसको रख देंगे पूरी तरह से ठंडा होने के लिए। तो बस जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तो इसको हमें छान लेना है। तो इस तरह से मैं इसको छान ली हूँ। अब इसमें हमें डालना है सफ़ेद सिरका, यानी कि जो चाइनीज़ खाने में हम यूज करते हैं ना व्हाइट विनेगर, तो एक टेबल स्पून के करीब मैं इसमें डालती हूँ। किसी भी पुराने बॉटल में इसको भर लीजिए, चाहे तो पानी का बॉटल हो गया, कोल्ड ड्रिंक का हो गया, कोई भी बॉटल ले लीजिए और इसको भर दीजिए। तो संतरे के छिलके का देखिए इसमें कलर बहुत अच्छे से आ गया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। संतरे की खुशबू आ रही है, साथ ही साथ व्हाइट विनेगर की भी आ रही है।
इसको हम इस तरह से बंद करके रख लेंगे। अब इसका यूज़ हमें कहाँ करना है? जैसे हम अपने घर में रोज़ पोछा लगाते ही हैं और पोछे के पानी में डालने के लिए फ्लोर क्लीनर मार्केट से लेकर आते हैं, जो काफ़ी महंगा होता है और उसकी जो खुशबू होती है वो भी थोड़ी देर के लिए होती है। तो हम इसका यूज करेंगे फ्लोर क्लीनर की तरह। मार्केट से ना लाकर इस तरह के संतरे के सीजन में संतरे के छिलके से बनाकर हम इसका यूज करेंगे तो ये काफ़ी हाइजीन होगा। इससे हमारा फर्श भी बहुत बढ़िया चमकेगा, साथ ही साथ किसी भी तरह के जर्म्स, कीटाणु कुछ भी नहीं रहेंगे। तो अब से आप मार्केट से फ्लोर क्लीनर बिल्कुल ना लाइए, इस तरह से बनाकर अपने घर के पोछे वाले पानी में मिलाइए और इससे पोछा लगाइए। फिर आप देखेंगे आपका घर कितना बढ़िया साफ सुथरा रहेगा, चमकदार रहेगा, साथ ही साथ संतरे की खुशबू भी बहुत अच्छी आती रहती है। नेक्स्ट टिप है पेन के कैप को लेकर। किसी भी पेन का इस तरह का कैप हो गया, उसका बहुत अच्छा यूज कर सकती हैं। तो जब भी आपका पेन खाली हो जाए, फेंकने से पहले कैप को निकाल लीजिए। तो क्या करेंगे, अब हमें चाहिए डबल साइड टेप। इस तरह से आपके पास जितना कैप है या फिर जितने कैप की ज़रूरत है उतना पीस इसमें से कट कर लीजिए और यहाँ पर इस साइड में ऐसे लगा दीजिए। अब इसका यूज हम क्या करेंगे, अब इस तरह से आप इसको रूम में या कहीं भी चिपका दीजिए जहाँ पर आपको लगे कि ये चिपकाने में सही रहेगा। मैं यहाँ पर सिर्फ दो कैप लेकर आपको ये टिप दिखा रही हूँ। आप ढेर सारे कैप इस तरह से लाइन से लगा दीजिए और छोटी-छोटी चीजें टांग दीजिए तो देखने में भी अच्छी लगती हैं और आपका काम भी बहुत आसानी से हो जाता है। ना ही कील ठोकने की जरूरत पड़ती है और ना ही इसको बहुत अच्छे से चिपकाने की। अब इस तरह से आप इस पर नेल कटर टांग सकती हैं, चाबी टांग सकती हैं या फिर बच्चों का आई कार्ड, कोई भी छोटी-छोटी चीजें इस कैप पर टांग सकती हैं। ना ही कील गाड़ने की जरूरत है, ना ही कुछ चिपकाने की। और डबल साइड टेप है तो बहुत आसानी से जब भी आप चाहें इसको निकाल सकती हैं। कभी-कभी हमारी चूड़ियाँ काफ़ी छोटी हो जाती हैं जिसको पहनने में बहुत दिक्कत होती है। जैसे ये वाली देखिए, ये बाला है लेकिन काफ़ी छोटा है, इसको पहनने में वैसे तो हो जाएगा लेकिन काफ़ी दिक्कत होती है, यहाँ पर चुभने लग रहा है। तो अगर इस टाइप की कोई भी चूड़ी या कंगन हमें पहनना है तो आसानी से हम इसको कैसे पहन ले, इसके लिए क्या करेंगे, जो पुराने ज़माने में हमारी मम्मी, नानी, दादी अपनाती थी उस ट्रिक को अपनाएंगे। तो इसके लिए लेंगे कोई भी बॉडी सोप और अपने हाथों को गीला करके हाथों में अच्छी तरह से लगा लेंगे। और जब सोप हाथों में अच्छे से लग जाएगा तो कितनी भी छोटी आपकी चूड़ी हो या बाला हो बहुत आसानी से पहन सकती हैं। तो इस तरह से आप सोप लगाकर जब भी चाहे अपने चूड़ी या बाले को उतार सकती हैं और जब भी चाहे तो पहन सकती हैं, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए कितनी आसानी से मैं इसको पहन ली हूँ और कितनी आसानी से ये निकल भी रहा है, फिर से कितनी आसानी से पहन ले रही हूँ। तो बॉडी सोप किसी भी तरह का हो आप उसको ले सकती हैं और बहुत आसानी से छोटे से छोटी चूड़ियाँ पहन सकती हैं। तो हमारी दादी नानी पहले के ज़माने में छोटी-छोटी चूड़ियों को पहनने के लिए यही टिप अपनाती थी।
नेक्स्ट टिप है हमारी इस तरह के डिब्बे को लेकर। तो ये करीब 10 किलो का डिब्बा है और इसमें मैं इडली और डोसा बनाने का चावल स्टोर करके रखती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ इडली और डोसा अक्सर बनता रहता है तो चावल भी ज़्यादा लगता है, इसलिए एक साथ लेकर आती हूँ और इसमें स्टोर करके रख लेती हूँ। तो एक दिन क्या हुआ कि मैं इस डिब्बे को उठा रही थी तो इसका ढक्कन देखिए बाहर हो गया। इस तरह से बीच से सिर्फ इसका ढक्कन निकल गया। डिब्बा पूरा सही है, बस इसका ढक्कन निकल गया क्योंकि भारी था। अब इसमें मैं चावल खाली कर दी हूँ तो इस डिब्बे को फेंकने का भी मन नहीं कर रहा है। तो एक मैं इसमें जुगाड़ लगा रही हूँ जिससे इसका चावल खाली करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये डिब्बा भी बढ़िया से पैक हो जाएगा, इसमें किसी भी तरह की नमी नहीं आएगी। जो इसका गोल वाला भाग है, जो ढक्कन बंद होता है, तो इसका गोल वाला भाग ये अलग हो गया है, तो इसको इस तरह से खोल कर निकाल ले रही हूँ। ये वाला भाग किसी काम का नहीं है, इसको मैं अभी हटा दे रही हूँ। अब लेंगे कोई भी पॉलीथीन, आप चाहे तो पॉलीथीन की इस किनारी को कट कर दीजिए और चाहे तो ऐसे दो लेयर में ही इसको रख लीजिए। तो मैं इसको कट नहीं कर रही हूँ, ऐसे ही पूरा पॉलीथीन जहाँ पर ढक्कन होता है ना वहाँ पर ऐसे अच्छे से सेट करके लगा दे रही हूँ। अब ये जो इसका गोल वाला भाग है तो ये तो अभी ठीक है, ये नहीं टूटा है, तो मैं इसी से इसको बंद कर दे रही हूँ। तो बहुत अच्छे से ये टाइट हो जाएगा, इसका डिब्बा भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसमें ना तो किसी तरह की नमी जाएगी, ना किसी तरह का हवा जाएगा, ना ही कीड़े मकोड़े जाने का डर है। तो हमारा ये डिब्बा देखिए फेंकने की ज़रूरत नहीं पड़ी, ना ही ढक्कन चेंज करने की ज़रूरत पड़ी है। आप जो भी चीज़ रख रहे हैं ऐसे डिब्बे में उसको निकालना हो तो बस इस तरह से घुमाकर ढक्कन को खोलेंगे, पॉलीथीन को हटाएंगे, सामान निकाल लेंगे और फिर से उसी तरह से बंद कर देंगे। आप चाहे तो पॉलीथीन को अच्छे से कट करके और फिर लगाइए तो देखने में और अच्छा लगेगा। आपके पास भी इस तरह का कोई छोटा बड़ा डिब्बा है, उसका ढक्कन टूट गया है, डिब्बा फेंकने को मन नहीं कर रहा है, तब इस जुगाड़ को आप भी अपना सकती हैं। तो दोस्तों आपको इसमें से कौन सी टिप ज़्यादा पसंद आई और कौन सी पहले से पता थी, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। इसी तरह से और भी ज़्यादा यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स देखने के लिए और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो हमारी यूट्यूब फैमिली में शामिल होने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।